हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस ऑल इन वन चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे सभी pensioners और फॅमिली pensioners से रिलेटेड जो आज का अपडेट है उसके बारे में बात करेंगे, जिसमें कि pensioners और फॅमिली pensioners को जो है लगभग छः हज़ार का जो बेनिफिट मिलता है उसके बारे में कई लोगों को नहीं पता इसका, तो उसका क्या प्रोसेस है, किस तरीके से आपको ये बेनिफिट मिलेगा। और मैं सीधे-सीधे आपको जो पीसीडीए की वेबसाइट है आप भी ज़रूर उसको चेक करें, वहाँ पे ये मेंशन किया गया है कि किस तरीके से आप जो है ये बेनिफिट ले सकते हैं, किस कैटेगरी में ये बेनिफिट लेना है और कैसे ये आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र होगा। चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में, और ये सिर्फ pensioners और फॅमिली pensioners के लिए है। दोस्तों, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों, मैं आपको वेबसाइट पे लेके चलता हूँ। आप देख सकते हैं ये पीसीडीए की जो है ऑफिशियल वेबसाइट है, और आप इस न्यूज़ को यहाँ पे भी कंफर्म कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये मेडिकल अलाउंस के बारे में अपडेट है, और इसमें लिखा है fixed amount of medical allowance rupees five hundred payable है, और ये आपका पर मंथ है, तो आप ईयरली लगा लीजिए, आपको जो है छः हज़ार पड़ जाएगा। ये इसलिए बताया जा रहा है क्योंकि कई लोगों को नहीं पता इस चीज़ का, और कई बार नोटिफाइड किया गया है along with original pension based on the option given by the pensioner and undertaking that he she is residing in an area not covered with CGHS scheme. आपको इसके लिए जस्ट एक अंडरटेकिंग देनी पड़ेगी कि आपके एरिया में CGHS का नई सुविधा है, तो आप इसको ले सकते हैं। Those who exercise the option will have to give an undertaking once per year. और ये आपको जो है ऐसा नहीं है कि एक बार आपने दे दिया उसके बाद से आप नहीं दे सकते, हर साल जो है, क्योंकि इसमें ये पॉसिबिलिटी है कि अगले साल हो सकता है आपके एरिया में ये CGHS के पॉलीक्लिनिक खुल जाए। तो अगर जो है नहीं खुला हुआ तो हर साल आपने सिर्फ अंडरटेकिंग देनी है, और उसके बाद से आप देख सकते हैं कि the option for fixed medical allowance can be changed only once in a life time by pensioner on account of change in residence. In case pension wants to draw medical allowance subsequently, तो that same will not be notified by the P S A और पी सी डी सी। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, उसमें पेंशनर शुड अप्रोच, जो भी बैंक है वहाँ पे इसके पर्पज़ के लिए जाना है, आपको इसके लिए अप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि कई लोग जो है उस एरिया में हैं बट स्टिल जो है इसका बेनिफिट नहीं ले रहे हैं। तो दोस्तों इसको अगर बेनिफिट्स का प्रॉपर लेना है तो आपको जो है प्रॉपर जो प्रोसेस बताया गया उसके अकॉर्डिंग करना पड़ेगा और ये आपको जो है fixed medical allowance per month आपको जो है पाँच सौ रुपये मिलना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आज का इंपॉर्टेंट अपडेट। आप पीसीडीए की वेबसाइट पे भी इसको चेक कीजिए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सभी pensioners, family pensioners, defence pensioners की तमाम डिफरेंट तरह की अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching this video.